मैं आज पहला चैप्टर प्रस्तुत करने जा रहा हूँ आपको पहले ही बता चुपा हूँ कि पहला चैप्टर जो हमारा होगा वो भार्थी अर्थ बेवस्था पर दाई होगा यनि अर्थ बेवस्था, एकोनमी और एकनोमिक्स दो एक अलग अच्छी है एकोनमी क्या है और एकनोमिक्स क्या है पहले हम यह समझने की कोशिश करते हैं फिर इसके बाद बात करेंगे कि एकोनमी कितने प्रकार की होती है थाइप साफ एकोनमी तो हम सबसे पहले बात करते हैं एकनोमिक्स करते हैं है तो सारे चीजें के जमाज में आ रही हुए सबसे पहली बात आती है कि इकनोमिक्स इस आल एवाउट दा थिंग्स विश्वी दू इन आवर डेली लाइप उन सब चीजों के बारे में है जो हम अपने दैनिक क्रिया क्लाप में करते हैं तो इसका डेपनीशन क्या है? डेपनीशन इसका ये है जो जनरली हम लोग उज़ करते हैं इकनोमिक्स इकनोमिक्स इस वाट इकनोमिस्ट दू इकनोमिक्स वह है जो इकनोमिस्ट करते हैं अर्थशास्त वह है जो अर्थशास्ती करते हैं तो सवाब तो यह आए ना कि आखिर अर्थशास्ती करते क्या है? इकनोमिस्ट करते क्या है? अर्व शास्त्री इक्मॉमिस्ट करती हिए कि जो हम अपने दैनिक याग राफ में कार्य करते हैं अपने जीव को फारजन के लिए कार्य करते हैं उन जीव को फारजन के लिए संसार्मों और आवशक्ताओं के बीच सामंज़स से बिखाने का तरिे संसाधन हमारे सीमित है दो चीज की बात करते हैं Resources और Wants Resources तो आख Limited हम Limited Resources की बात करते हैं और Wants हमारी क्या है Unlimited तो स्वाविक सीवार है इन दोनों के बीज में हमको सामंजस बिठाना पड़ेगा तो Economists यही करते हैं जो Resources और आखकाओं के बीज में सामंजस बिठाते हैं तो सवाल इस बात का आया कि Economics की सुभात कहा से जिप्स करता आएगा एंज में करतों की अर्शास से आएी lu का अर्शास तो बहुत कुराणा है कर दो है एक आपको बता दें कोटिली की का जो अर्षास्त्र है वो अर्षास्त्र है। उसका नाम अर्षास्त्र है। वो भार्ती राज़नीत की बिवस्था पर लिखी हूए एक उसका है। जिसमें इस बात का जिसर किया गया है कि एक देश का संचाल कैसा होना चाहिए, राजा के करतब्ब क्या है, करप्रणाली कैसी होनी चाहिए, ब्यापार किस तरह से करना चाहिए, किनके शाथ करना चाहिए, इन सम का विप्रण जो मिलता है वो मिलता है अर्थसाथ में. कोई अर्ठ पर लिखा हुआ उसास नहीं है बल्कि ये राजवितिक वश्टा पर लिखा हुआ शास रहा तो अर्षास की सुरुवार कहां से होती है श्वार चोनल दै कि इक सुरुवार होती है एड़ाम इश्मिट से और एड़ाम इश्मिट का बाते हैं 1976 में उनकी एक बुग आई थी जिसका नाम था Well of Nations यहां करें नेशन नहीं है नेशन से Well of Nations इसका पूरा नाम है पूरा नाम आप रोट कर लिए पूरा नाम है इस उस तक का An Inquiry into the Nature An Inquiry into the Nature And Causes of Wealth of Nations And Causes of Wealth of Nations तो यही से 1976 से इन्हें पुदराफ एकनोमिक्स कहा गया अब सास की शुरुआ यही से उलिए अब सवाल आता है कि यह तो इकनोमिक्स की शुरुआ हुई तो इकॉनमी कहा गए था इकनोमिक्स हमने आपको दो जीत बताया कि हम अपने इस अन्लिम्टेट वांट्स को पुदा करने के लिए जो रिसोर्सेज की बीच में सामंज़ से बनाते हैं जो रिसोर्सेज की बीच में सामंज़ से बनाते हैं रिसोर्सेज क्या है निच्रल है वांट्स क्या है वांट्स क्या है अल्लिंटिड तो है लेकिन यह वांट्स क्या है त्यों सप थो नेक्रम है वांट्स हमाने विजिकल香港 है और यह भिष्टिकलहरण यह क्या है क्या है तो मैं मेड़्िश् वांट रचेजें सब्सक्राइब तो ते नेजलरल लिसॉर्टे-के साथ. अब नेजरल लिसॉर्टे से हम क्या कर सकते हैं. कुछ मैंन मेड् एक्ट्वीटी करते हैं. सामसे पहले क्या करते हैं. जब हमाउमे हमेफनेa wants को फूरा करना हैं, तो क्या करेंगे ? Production क्रेंगे ? Production करेंगे न तो एक अक्टिविटी हुई प्रोडक्शन, दूसरा क्या करेंगे, इन वांस को पूरा करने के लिए हम क्या करेंगे, कंजंशन करेंगे, को भोग करेंगे, तीसरा क्या करेंगे, को भोग करेंगे, को भोग करेंगे, को भोग करेंगे, तो हम क्या करेंगे, तो हम क्या करेंग इसके बाद क्या करेंगे? Distribution जब करेंगे, तो कुछ हम आप से लेंगे, और कुछ आपको देंगे. तो ये चार activity होती है, जिनको हम mind-made activity कहते हैं, ये economy के part है. हमने आप से क्या कहा था? economics is what economics moves. फिर मैंने क्या कहा? economics to resources and wants के बीच में, सामज़स इठाते हैं. तो सामज़स कैसे इठाएंगे? सबसे पहले क्या करेंगे? production करेंगे. फिर क्या करेंगे? अंजबुशन करेंगे. फिर इसके बाद तीसरा क्या करेंगे? distribution करेंगे. और इसके बाद क्या करेंगे? इसके बाद क्या करेंगे? कुछ लेंगे और कुछ लेंगे तो हम क्या करेंगे exchange करेंगे There are four economic systems which are man-made ठीक है अब हम जब economy की बात करते हैं अब economy तो आगे यह नि एक ऐसी बिवस्था जो पार्फ से संबन देता है और जो पूरी बेवस्था को संचारिक गड़ देरी है इसलिए इन वाण्द को पूरा देले ले उसी को हमने क्या कहा अर्थ बेवस्था यह जब हम सध्ध्ध्ध्धिक बात करते हैं जब हम धियूरी की बात करते हैं तो वो अर्षास्थ रोटा है और जब हम खैद्धान के ब्योहारिक बात करते हैं, जब ब्योहारिक रियाक्राप करते हैं, फिजिकल एक्टिविटीज करते हैं, इन वांच को पुरा करने के लिए तो उसको हम अर्फ ब्यवस्था करते हैं। एकोनमी हमारे, जो हमारी एकोनमी है, हम उनको तीन तरह से डिफाइन कर सकते हैं। पहली होती है, हम जिसको कहते हैं, मार्केट एकोनमी। बाजार की सक्तियों द्वारा होता है, बाजार की सक्तियां क्या होती हैं। मार्केट पोर्सें यहें कहते हैं, मार्केट पोर्सें क्या क्या होती हैं। मार्केट पोर्सें क्या हैं, मार्केट पोर्सें क्या हैं। मार्केट पोर्सें क्या हैं। मार्केट एकोनमी में प्राइस हैं नहीं की जाती है। मार्केट फुछ प्राइस ने करता है। दिमाज जादा होगी तो प्राइस पढ़ जाएगी। प्राइस पढ़ जाएगी तो सप्लाइए नहीं पढ़ जाएग। दिमाज थे कि बात करेगे लिए एज tut है। तो किसको हम कहते हैं, मार्केट एकॉनमी, दूसरे हम जो कहते हैं, प्लांट एकॉनमी, प्लांट एकॉनमी, प्लांट एकॉनमी क्या होती है? प्लांट एकॉनमी वो होती है, जो सरकार प्लांट बना करके डिवलप्मेंट के सारे आस्पेक्ट तहिं करती है, यह अगर प्राइस भी तहिकर ना है, तो सरकार तहिकरती है, तैसे तहिकरती है सरकार? आप यसी की मिनिमम सपोर्ट प्राइस न्यूंतन समर्थन मूल के दौरा सरकार प्राइस उप्ते करती है यह कहा हम यूंतन समर्थन मूल को बढ़ा करके पैसानों की आय वो दो गोना तर्ने की पोसिश करेंगे कि यहीत कहा है सरकारने को मेरी माशों किでは यह फ्लाने को होता हुआ जैसे हमारा है development कokedre को तायढने के लिए पहञिए आपने नाम सुन रहे होगा रहे है आश कर इसका नाम हो ज़या है पानी का जीशन को बदलके नाम क्या कर दिया गया है नीदी आयो क्या है इसका पूर्फार्फ क्या है नीशनल इस्टिटूट पार टोंस्फार्मीं इंडिया National Institute for Transparnation India तो Plant Economy को हम Plant Economy कहा है हम इसको Socialist Economy भी कहते है Socialist Economy या हम इसको Socialism भी कहते है हम इसको Socialism कहते है और Market Economy को हम क्या कहते है Capitalism तो यहां पर हमने यह आपसे नहीं कहा कि यहां पर सरगार कोई चित्ते कर लिए यहां पर हर सी कौन तरगार चित्ते कर रहा है तो market forces के लिए एक term हम चूज करते हैं आप लोगोंने सायच सुना नहीं होगा Laces Fair Policy Laces Fair Policy L A I W S E Z Laces Fair Policy इसको कभी लिएप प्रणूंशियेट करते हैं हम लासे प्रणूंशियेट करते हैं तो लेसे स्पूरियर पॉसी के लिए इसका मतल है आ हस्तक छेप की निवी यनि शर्कार का कोई भी हस्तक छेप नहीं होता है। जैसा कि हमें सोशलिस्ट इकॉनमी में आपको दिखाया। कि सोशलिस्ट इकॉनमी में सपतक है। प्लान बनाती हैं, एक्सिक्यूट करती हैं, मार्केट को कंट्रूल करती हैं, मार्केट को कंट्रूल करने के लिए आपने देखा होगा, जैसे IRDA है, इन्सोरेंस रिप्लेटरी टी, IRDA, और RBI है, ABA रिप्लेटरी बाड़ी है, दूसरा आपका सेवी है, शेर मार्केट को कंट्रूल करती हैं, तो ऐसा मार्केट एकॉनमी में या चैप्रिस्ट एकॉनमी में ऐसी कोई चिक नहीं होगी, आपका सेवी है, यहां पर पाई जाती है, तो हमने दो तरह आपका सेवी और दूसरी सोचिस्ट एकॉनमी, ठीक है, तीसरी तरह क्लिए टीकॉनमी होती है, हम इसको कहते हैं, विस्ट एकॉनमी में, कुछ मार्केट का जीसा होता है, और कुछ गवर्मेंट का कंट्रूल होता है, ऐसे छेटर जहां पर प्राइवेट सेक्टर, अपने कारे सोतंतरता प्रूबर कर सकते हैं, वेर यार फ्री टू वर्ट इस्मूधली, भ्यान रखिया हैं, हम में दो वर्ड यूज किया है, फ्री टू वर्ट इस्मूधली, यनि, काम करने के लिए एड उचित इस्मूध वातावरन बनाना भी सरकार कर्टब तो सरकार का अगर ये कर्टब में है, तो सरकार की किस कर्टब पर कौन निभाएगा, सरकार की निभाएगी, तो यहां पर रोला गया, सोचलिस्ट की का, और प्रोड़क्शन, डिस्रिम्यूशन किसका रामाईर, तो यह तो ठांगी, उकोजत जशाग रहें जाती है, इसको में देखार सियां के लोक्तब क्रोड़क्शन, वाइस्रिम्यूशन, जबुदर में के अगवा कॉन था, या कैपलिस्ट इकानपल में हम ज़ड़िध, जनर्ली लेते हैं, अमेरिका को, इसको डूश को चाइना को और मिल्स एकोनमी के उधारण के तौ़ पर हम लेते हैं इंडिया को अब हम ज़ला एक मेज़र पे से चैथिलिस्ट तो दिस्त आर मिल्स एकोनमी की बात करने देखिए हमारे पास प्रीम गरा की पॉनमी की बात उनमें लोगी है पहला का टैप्रीस्ट इकॉनमी टैप्रीस्ट इकॉनमी में प्राइमेट सेक्टर का हिस्ता जो होता है वो 95% होता है और पब्लिक सेक्टर का जो हिस्सा होता है वो 5% होता है और इनका जो परपस होता है परपस क्या होगा मैक्सिमम प्रॉफिट मैक्सिमम प्रॉफिट गें तरना ध्यान में जितने भी गॉर्ड में capitalist economy के, ये सारे capitalist economy, developed economy के, एक निया वर्ड आ गया है, आपके साम भी developed, हम इसके बाद चल रहते हैं, कि developed किसको कहते हैं, और underdeveloped किसको कहते हैं, हम फ़रे हम भी capitalism कर रहे हैं, तो capitalist economy, 95% private sector, 5% private sector, purpose क्या है, maximum profit, दूसरा हमने बाद किया था, socialism की, या socialist economy की, तो just opposite, 5% resources private sector में होते हैं, और 95% resources public sector में होते हैं, यहीं किस जगा पर production होगा, कहां होगा, कैसे होगा, industry कहां पर लगाई जाएगी, यह सारा कुछ कह करती हैं, सर्कार, सर्कार में जगती हैं, 5% private sector को दिया जगा है, जोगी उनका भी रोल होता है, और इनका उदेश होता है, maximum, social welfare, और यह में लिखने भी थे, आलमोस्ट, developed economy थे, तीसरी जो हमने आपको बताई थी, वो है, mixed economy, mixed economy में, पहली जो था, वो था, 45% of resources private sector में थे, और 55% resources public sector में थे, अब present में scenario change हो गया है, यानि 55% of private sector में हो गया है, और 45% of public sector में हो गया है, और यहाँ पर इंता पर्फट क्या होता है, क्या होता है, maximum growth, with maximum social welfare, maximum growth with maximum social welfare, capitalism, socialism, socialism में भी हम दो तरह का definition दे सकते हैं, socialism, आपने अभी समाजवाद पढ़ा है, socialism की हिंदी क्या है, समाजवाद, और ज़र इसका developed शुरूप हो जाता है तो उसको क्या कहते हैं, साम्यवाद, जिसके developed शुरूप को क्या कहते हैं, साम्यवाद, समाजवाद और साम्यवाद में अंतर क्या है, समाजबाद और समाजबाद में क्या आंकर है दिखे समाजबाद समाजबाद में इस समाजबाद की डेपनिशन के is according to its ability is according to its ability and is according to its capacity is according to its capacity अर्थात प्रतेक व्यति को उसकी योगिता के अनुशार गारे मिलेगा और उसकी छंकता के अनुशार प्रजिभर मिलेगा यानि जितनी अर्थाद के अनुशार प्रजिभर मिलेगा